ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। मैं हूं इस्लामुद्दीन खान और आप देख रहे हैं prahar times. आज की 5 बड़ी खबरें आपको दिखाते हैं। लगातार हो रही बारिश ने ऐसा कहर बरपाया है कि 24 जिंदगियां खत्म हो गई हैं। मलाड में दीवार गिरने से 24 लोगों की मौत हो गई है, कई लापता बताए जा रहे हैं। इसी तरह mumbai और thane में लगातार हो रही बारिश से कमज़ोर दीवारें गिरने की खबरें सामने आ रही हैं, मगर मलाड में जो दीवार गिरी है उसमें 24 लोगों की मौत हो गई है। mumbra और कलवा रेलवे स्टेशन के बीच में एक नाजनीन इब्राहिम शेख नामक महिला सहित 4 लोगों की लोकल ट्रेन से नीचे गिरने की खबर सामने आई है। आज सुबह के वक्त भीड़ होने की वजह से ये लोग अंदर नहीं जा सके और कलवा mumbra के बीच में ही गिर गए। आधिकारिक तौर पर सिर्फ नाजनीन की गिरने की पुष्टि की गई है, मगर 4 लोगों की गिरने की खबर सामने आ रही है। महिला का इलाज कलवा शिवाजी अस्पताल में चल रहा है, तो वहीं 3 लोगों को इलाज के बाद छुट्टी मिल गई है।
पैर में लगा है, कमर पे लगा है, पेट भी बहुत दुख रहा है, यहाँ गर्दन में लगा है पीछे।
आप ट्रेन के अंदर थे या ट्रेन के बाहर गिरे थे?
बाहर थी।
बाहर।
हाँ।
पुरानी दिल्ली के लाल कुआं में दुर्गा मंदिर के पास स्कूटी पार्किंग को लेकर दो पक्षों में विवाद हो गया। ये विवाद इतना बढ़ गया कि जमकर मारपीट हुई और पत्थरबाजी भी हुई। धार्मिक स्थल पर सुरक्षा लगा दी गई है कि कोई भी अप्रिय घटना न हो सके। Thane Police आयुक्तालय वागले स्टेट परिमंडल 5 के अधीन विभिन्न पुलिस स्टेशनों द्वारा 1,04,55,000 का सामान शिकायतकर्ताओं को पुलिस उपायुक्त अविनाश अंबारे ने सहनाई हॉल में मोबाइल, सोने की चैन, लैपटॉप, 2 व्हीलर, 4 व्हीलर आदि सामान लोगों को लौटाए। ट्रेन के आगे स्टंटबाजी करने वालों की कमी नहीं है। लुधियाना का एक वीडियो सामने आया है जिसमें कुछ युवक railwie track के पास नहाते हुए दिख रहे हैं। ट्रेन की पटरी से छलांग लगाकर ये युवक नहा रहे हैं। जरा सा भी चूक हो जाए तो इनकी जान भी जा सकती है। जब बिल्कुल ट्रेन इनके पास आ जाती है तब युवक पानी में छलांग लगाता है। तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए prahar times.